यह रोड थोड़ी सी अच्छी है इस पे ना काफी मज़ा आता है इसको चलाने में बस ऐसी रोड हो ना तो रास्ता अपना बढ़िया निकल जाएगा इस भाँ जाते है लिए यहां पर जाते हादे अच्छा लगाया मिलते रहें लोग जलते हैं अब अब साहलो दोस्तों गुद्मार्निंग और स्वागत चाहता है अब लोग जाते हैं आपको एक और में वीडियो में कल वाला ब्लाग जिसे अभी देखा होगा जिस जिसन नहीं देखा हो देख रहा हो जाके माकी कल रात को हम आल्मोस्ट अमाला पहुच रहे थे स्टे किया था मैंने भूआ के घर पे और अभी टाइम हो रहा है दस काफी लेट हो गया अज निकलने में एक्षिट यह कल बहुत तर्द हो रहा था था में बिल्कुल भी वस्की नहीं था पूरी रात नहीं सो पाया दर्द के मारे बच्टे इसने लेट हो गया निकलने में पर निकल चुका हूं और आज का टार्गेट रखेंगे अट लीस्ट पंचकुला पहुंचना पंचकुला यहां से 47 km दिखा रहा है और मैं निकल चुक चलते हैं यहां से बने रहना वीडियो में और कल वाली वीडियो जिसने नहीं देखी देख लेना जाके अपनी दो वीडियो आ चुकी हैं दो दिनों पर आपने वो ट्राइवल करते हुए ऑल्मोस्ट वाकी आज ट्राय करेंगे पंचकुला एटलीस कर लें टाइम से पहु बिटा लगरान मुष्य से अगर आप लोग यह एं ऐसा प्लान करन हो ना पैदल आने का इतनी से एक हैं आप लोग प्लान कर रहा है कुछ ऐसा ही ते बार आने अपने साथ ना इसे quarantine यह टो कि आपको एकक्रस्टा कवर्न करने है पहली और फूसर लेके चलना ताकि प्रोटीन वगेरा मिलता रहे जित्ती आप मेहनत करो उतना आप प्रोटीन एट लीस्ट लो बाकी पानी क्यारी करना ज़रूरी है ऐसी दूप में मिलको हर्ड एक डेड़ किलो मिटर बाद प्यास लग रही है तो पानी पीना बढ़ रहा है क्योंकि तो चल रहा हूं जल्दी जल्दी इसको चलाया था मैंने अभी बट मेरे नहीं बहुत ज्यादा दर दो रहा है पैर में इसको चलाओंगा मैं आगे वाई थोड़ा सा आगे जाके रोड थोड़ी सी रही है खड़कर आगे चलते हैं ओ भाई थक गया गाइस अपने आया नहीं है जादा वोग भी नहीं किया जा रहा है क्योंकि काफी दर्द हो रहा है यार पैर में और आज वैसे पर कोशिच कर रहा है मतलब सोच रहा है कि आज मैं कंटीनियू ना करूं रुकूं तो कि यार पूरी रात मेरे को वामिटिंग हुई है पेट जीव साही रहा सपोर्ट करते रहो गाइज और चलते हैं बाकी हां मैंने यार कल का एक्सपेंस नहीं बताया था आप लोगो तो कल अपना ऑल्मोस्ट सो रुपे का खर्चा हुआ था पूरे दिन में और वोई सो रुपे अपने को मिल भी गए थे मतलब भीया ने जो आप लोगो बताया थ हो या और अभी चलते हैं 500 रुपे लेके निकला था अगड़ से हैं अपने पास सभी साड़े 300 के राउंड खर्चा ऐसा कुछ है नहीं खाना मैंने मतलब खाना मिरको बुआ ने पैक करके दे दिया था तो अपन खाना खाई लेंगे आज का अपना खाने की दिक्कत है नही चलते हैं वाकि थोड़े दे रुपाता यार दो तिन मिंट काफी लंबा हो गया चलते हैं आयो ना तो भाई पंचकुला है यहां से 40 चंदिगर 50 अपने का कोशिश है हमारी कि हम पंचकुला पहुंच जाए है कि अल्मोस मैं भी चार किलोमेटर की वाक की है मैंने हालत अब तो यह रस्ताना मैंने अंदर वाला पकड़ा है क्योंकि इस पे आल्मोस साथ किलोमेटर कम दिखा दा मेरे को दूसरे वाई रस्ते से तो चलते हैं दूप बहुत गंदी हो रखी है आलत वर टाइट हो दिए यार तो अभी गाई यह पहला कोई गाउं पढ़ा है अप कौन सा खेडा बोडा खेडा तो अभी बोडा खेडा है यहां इस गाउंगा नाम यहां एंटर गिया है चलना आगे भी तो बहुत यह ना गया बड़ा सुनसाम सा गाउं लग रहा है एक भी बंदा नहीं दिखा मिर को अंकल के लागा भी तक इस रोड़ पे सारा खाली यहां से पंच्कुला रहे है 25 किलो मिटर जहां हमने स्टार्ट किया था 47 था और राइम भाई दो बज गए है भूग लग रही है पर यहां पर मैं और कुछ भी नहीं है नहीं बैट के मैं खाना खाने की सोच रहा था है बट देखते हैं भी बरवाला अपना जो मैं आपको पता आथा 10 किलो मिटर वह गया रहा था आल्मोस्त साथ किलो मिटर कवर कर चुका हूं और अभी 3 किलो मिटर रह गया है तो लेट सी करते हैं कंप्लीट अगी यार बड़ा आज ना वोरिंग वोरिंग सा लग रहा है पूरा दिन जाए पिछले तीन किलो मिटर जिना ऐसी च जाली तो यहां पर लोग बोल रहे थे थोड़ा जिसकी भी है भाई पैदल ओन फोन छीन लेते हैं या कुछ संतेंग स्नैचिंग वगयारा होती है इस रोड पे तो भाई देख दो सामने ना कोई है मैं अपने पीछे कोई है अकेला चल रहा हूं पूरी रोड पे दूपो हो रखी है गंदी एट लीस्ट दस किलो मीटर का रोड है यह बारवाला सतका तो यह तो गवर करना ही पड़ेगा किसी वितरा बिना रुके पर रुकूंगा तो सही यार इतना कंटीनियू नहीं कर पाऊंगा चलते हैं बाकी कि यह रोड थोड़ी सी अच्छी है इस पे ना काफी मज़ा आता है इसको चलाने में बस ऐसी रोड हो ना तो रास्ता अपना बढ़िया निकल जाएगा इस ओ आओ अब जाके अपने को यहां पर थोड़ी बहुत दुकाने दिखी है तो अल्मोस पीछे बीस किलोमेटर तक ना कुछ भी नहीं दिखा मेरको सुनसान रोड चल रही थी बिलकुल तो अब यहां पर ना चाय भाई पीटे नहीं बैटके बढ़िया सी पहले 22 किलोमेटर रह गया है और अल्मोस कवर कर चुका हूं 47 किलोमेटर सा जब निकले थे तो 25 किलोमेटर कर चुका हूं अभी ब्रेक लिया था चोटा सा एक तीछे दो केले खायते और चल पड़ा हूं आगे अब आगे देखते हैं थोड़ा सा वाक करके कहा रुखूंगा वा और पहुच जाएंगे वाकी है सब यहां का सीन है जहां चल रहा हूं मैं इस रोड़ पे तो गाइज अब हमने एंटर कर लिया भाई एनेच 77 किलोमेटर और अपना पहला टोल प्राजा आएगा भी यहां से एक किलोमेटर पे दिखा रहा है यह बोड आगे चल रहे हैं यह है अपनी बढ़िया तो चला रहा हूं कि वाकी आइज बहुत बहनत हो रही है यार सब्सक्राइब कर देना प्लीज प्राइनल को ना बढ़िया तो यार थोड़ी सी ना प्रॉब्लम हो गई है मैंने चेक किया अपना चश्मा बैग में मिलानी मिलको लगता है मैंना जहां रुकाता पीछे के ले के लिए मैं भूलाया मैं रखाता हूं टेबल पर तो आप जानी सकता है यार तीन चाल किलोमेटर पीछे वापिस बसकी नहीं है विलकुल भी तो देखते हैं आगे तो सब्सक्राइब मिलके अपने को पोलराइस को ले लेंगे नहीं तो भाई जरनी बिना चश्मे के गाड़नी पड़ेगी और मुश्किर हो जाएगा धूप में ट्रैवल करना कि इतना बजट नहीं है यार ज्यादा महांगा होगा नहीं ले पाऊंगा चश्मा तो देखते हैं जोगी है तो बाइस ऑल्मोस पंचकुला रह चुका है 15 किलोमेटर और यहां स जालो यह सारे भीया में मिले दें यहां पर बिलकुल आपके क्लिप दाल गेरें अच्छा लगाया मिलते रहे हैं लोग मेरे जलकी जलते हैं जलो वियाख करने हैं तो बाइस एक सेकंड गाइस यू देखो या और सामने का भाई पूरे माउंटेंस ही माउंटेंस उससाइड में दिखने स्टार्ट होगे और यहां रुका हूं दस किलोमेटर रह गया है यहां से अल्मोस्ट तबर कर लेंगे लगता तो है जाम होगे सुरज जूब रहा है यहां रहा है तो कोशिश है कि अभी न कोई बता रहा है मेरे को आके 2-3 किलो मेटर बें बुद आ रहा है तो वहीं स्टे करने का सोट रहा हूं यहां रहा है अंदेरे में ट्रेवल ने किया जाएगा तो अल्मोस सुबह से बाई 45 किलो मेटर्स कर चुका हूं 10 किलो मेटर बागी है तो काफी है यार थगा पड़ा हूं बहुत ज्यादा तो गाइल्स गुर्दवारा भाई पहले दो किलो मेटर बताया था मेरो किसी ने और लेकिन है साथ किलो मीटर मेरे नायर पैर जवाब दे चुके हैं आज लिटरली सुबह से एक सिंगल लिप्त ने मिली अपने को तैसे मैं नी मांगता मैं बस्वेट करता अब मतलब मांगता है नियू लिप अट मिल जया है तो अलग बात है आज अपने हो मिली नी कोई लिप सुबह से ट्रावल कर रहा हूं अल्मोस्ट 50 प्लस कर चुका हूं इसके साथ है वाकि अब बिल्कुल भी यार मैं क्या रहा हूं हालत नहीं हो रही है वाई मेरे ना और एक और सीन हो गया अपने साथ सोटा सा यह वाला देहरून अट इसका इसको ना मैं चला भी नी पा रहा हूं रहा हूं से इसलिए बड़ी प्रावलम हो रही है ऐसे ही चुनाई थी है यह अन्देरा भी होने लग गया है तो अब यह तो पका हो चुका है कि अपने गुर्दवारे में स्टे कर करना है लेकिन गुर्दवारे तक पहुंचना मेरे लिए गाइस टास्क होगा है बहुत तगड़ा वाला क्योंकि मेरे बिल्कुल भी एक पर्शंट उसकी नहीं हो रहा है कि मैं बॉक कर सकूँ बहुत आत्राव यार चलो देखते हैं क्या सीन है तो भाई फाइनल ली आ चुका हूं गुर्दवारे अब यहां पर स्टे का पूछता हूं कैसे क्या क्योंकि मेरे को नहीं पता बिल्कुल भी मैंने आस से पहले नहीं किया